हेलो गाइस, आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है हमारे नई वीडियो में। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे Australia A women versus India A women की सीरीज चल रही है, इसके टी ट्वेंटी की जो सीरीज चल रही है इसके तीसरे मैच के बारे में हम डिटेल में बात करेंगे कि कौन सी टीम मजबूत है, कौन सी टीम वीक है, किस प्लेयर को लेना है, किसको ड्रॉप करना है। इसीलिए वीडियो को आप पूरा देखना बिना स्किप करें, ठीक है। दोनों टीमों के मिला के दो मैच इस टूर्नामेंट में हो चुके हैं दो इस सीरीज में, ठीक है। और दोनों में से कौन सी टीम मजबूत है, कौन सी टीम वीक है, उसके बारे में भी डिटेल में बात करेंगे, ठीक है। मैच की टाइमिंग देखें तो साढ़े आठ बजे स्टार्ट होगा, ग्यारह अगस्त 2024 आज ही की डेट है। वेदर की बात करें तो वेदर क्लियर है, बारिश के कोई भी चांस नहीं है। वेन्यू देखें तो एलन बॉर्डर फील्ड ब्रिस्बेन में मैच खेले जा रहा है, तो आज का इसी वेन्यू पर है। पिच रिपोर्ट देखें तो एक बैलेंस पिच है, लेकिन पेस बॉलरों को यहाँ पर मदद है, ठीक है। एवरेज स्कोर की बात करें तो एवरेज स्कोर 150 से लेकर 160 का बन रहा है, लेकिन अगर इंडिया बैटिंग करती है तो थोड़ा कम बन सकता है, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया बैटिंग करेगी तो, तो यह स्कोर बन जाएगा, लेकिन इंडिया की बैटिंग थोड़ी वीक है, ठीक है, इसीलिए थोड़ा कम बन सकता है। वेन्यू record की बात करें तो दो मैच इस वेन्यू पर हुए हैं, जिसमें से दोनों के दोनों मैच बैटिंग नहीं, दो मैच हुए हैं जिसमें से एक बैटिंग फर्स्ट वाली जीती है और एक सेकंड बैटिंग वाली जीती है, ठीक है। पहले बात करते हैं ऑस्ट्रेलिया ए वुमेन की, जिसके दो मैच हुए और दोनों के दोनों मैच इन्हीं की टीम ने जीते हैं, ठीक है। लास्ट मैच जो खेला गया उसी के हिसाब से हमने batting order playing eleven set कर रखी है। तो पहली प्लेयर है कैटी मेक, जिसने दो मैच में छियालीस रन बनाए, अच्छी प्लेयर है। पहले मैच में उनचालीस रन की पारी खेली, दूसरे मैच में सात रन की पारी खेली, बिल्कुल पिक करना है क्योंकि इसका ओवरऑल record बढ़िया है। चौबीस मैच में पाँच सौ पैंतीस रन है, बाईस की एवरेज से बिल्कुल पिक करना है और ओपनिंग कर रही है, इस वजह से आपके लिए इंपॉर्टेंट है। इसके बाद है थाइला विल्सन, जिसने पहले मैच में पचास रन की पारी खेली, दूसरे मैच में तिरपन रन की पारी खेली, इंपॉर्टेंट है क्योंकि दोनों मैचों में 50 मार्कर आ रही है। और record भी देखें तो record भी ज़बरदस्त है, 19 मैच में 905 रन है, 21 की एवरेज से, बिल्कुल आपको पिक करना है। उसके बाद है कार्ली कंट, जिसने दो मैच में इस टूर्नामेंट के 28 रन बनाए, पाँच ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए जीरो विकेट लिए, नंबर तीन पर बैटिंग दे रही है, साथ ही आपको दो से तीन ओवर की गेंदबाजी भी करवा रही है, इस वजह से इंपॉर्टेंट है। ओवरऑल record की बात करें तो सैंतीस मैच में पाँच सौ छियासी रन है, पंद्रह की एवरेज से बानवे ओवर की गेंदबाजी, उनतीस विकेट लिए, ठीक है। इसके बाद है थाइला मेग्रेथ, जिसने पहले मैच में तो जीरो पे आउट हो गई थी, लेकिन दूसरे मैच में इसने सैंतालीस रन की पारी खेली, ठीक है। और पहले मैच में चार ओवर की गेंदबाजी कराई, लेकिन दूसरे मैच में इसने गेंदबाजी नहीं कराई, ठीक है। ये बात भी आप नोट करना कि दूसरे मैच में इसने गेंदबाजी नहीं कराई, सैंतालीस रन की पारी खेली, पहले मैच में गेंदबाजी करवाई थी, ठीक है, चार ओवर की कंप्लीट, लेकिन इस मैच में करवा सकती है, इंपॉर्टेंट है, कैप्टन वाइस कैप्टनसी की चॉइस है, ठीक है। ओवरऑल record देखें तिरपन मैच में ग्यारह सौ बत्तीस रन है, इक्कीस की एवरेज से सत्तर ओवर की गेंदबाजी, बाईस विकेट, बैटिंग और बॉलिंग दोनों से बढ़िया कंट्रीब्यूट कर सकती है। उसके बाद है टेस फिलिंटॉफ, जिसने इस टूर्नामेंट के दो मैच में आठ रन बनाए, दो ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए दो विकेट लिए, सॉरी जीरो विकेट लिए, विकेट अब विकेटलेस गई है, दो ही ओवर की गेंदबाजी कराई, कुछ खास प्लेयर नहीं है और ओवरऑल record भी कुछ खास नहीं है, इसलिए आप इसको ड्रॉप कर सकते हो। इसके बाद है निकोलो फैल्तुम, जिसने दो मैच में 25 रन बनाया, बैटिंग ऑर्डर खूब लेट है। फर्स्ट बैटिंग में अगर आप चाहो तो ट्राई कर सकते हो, सेकंड बैटिंग में आप इसको कंफर्म ड्रॉप कर देना। ओवरऑल record देखें टी ट्वेंटी का 24 मैच में एक रन है सात की एवरेज से, ठीक है। इसके बाद है मैडी डेरिक, दो मैच में तेईस रन बनाए, पहले मैच में तेईस रन बनाए, दूसरे मैच में इसको बैटिंग नहीं मिली। ओवरऑल record 19 मैच में 12 की एवरेज से दो सौ इक्यावन रन। इसके बाद एक ग्रीस पैरसोन्स, ठीक है, जिसने पहला मैच खेला था लास्ट वाला, जिसमें चार ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए चार विकेट लिए, बहुत बढ़िया गेंदबाजी है। और मैंने इसका वीडियो में भी बोला था कि अगर खेलती है, पहला जब इनों का मैच हुआ था तब भी मैंने इसका साफ बोला था कि अगर खेलती है तो आपके लिए कैप्टन वाइस कैप्टनसी की चॉइस रहेगी। और पहले मैच में इसने साबित भी कर दिया चार विकेट लेके, क्योंकि हमने ओडीआई का record इसका लिखा हुआ था सत्रह मैच में 133 ओवर की गेंदबाजी तीस विकेट, यानी विकेट टेकर गेंदबाजी, और इस मैच में भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उसके बाद है सोफिया डे, जिसने दो मैच में आठ ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए दो विकेट लिए, इसका record भी आप देखोगे तो चौदह मैच में उनपचास ओवर सत्ताईस विकेट, यह भी एक अच्छी प्लेयर है और लास्ट मैच में विकेटलेस गई है, ठीक है। ये दो विकेट इसने लिए हैं जो पहले मैच में लिए थे, इसके बाद इसने विकेटलेस गई है, इसलिए इंपॉर्टेंट है और वाइस कैप्टनसी की अच्छी चॉइस है। उसके बाद है कैट पैटिंसन, जिसने दो मैच में पाँच ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए एक विकेट लिया, वो विकेट कम लेती है। ओवरऑल record में आप देख ही सकते हो सोलह मैच में सत्रह ओवर चार विकेट, ठीक है। इसके बाद है निकोलो होनकोक, जिसने पहले मैच में चार ओवर की गेंदबाजी कराई, तीन विकेट लिए, यह भी अच्छी गेंदबाज है। छब्बीस टी ट्वेंटी के मैच में तैंतालीस रन बनाए, अट्ठासी ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए तीस विकेट लिए, तो इंपॉर्टेंट है यह प्लेयर भी, ठीक है। अब यहाँ से जो इंपॉर्टेंट है उनकी बात कर रहे थे निकोलो निकोला हॉनकुक, इसके अलावा सोफिया डे आपके लिए कंपलसरी है, ग्रीस आपके लिए कंपलसरी है, और टेस फ्लिंटॉफ, निकोलो फाल्तुम और मैडी डेरिक्स में से किसी एक प्लेयर को आप ट्राई कर सकते हो, और ऊपर के चारों प्लेयर आपके लिए कंपलसरी है, ठीक है। अगर चाहो तो कैटी मैक को आप फर्स्ट बैटिंग में छोड़ सकते हो। बात करते हैं बेंच की, तो बेंच पर इनों के चार पांच प्लेयर हैं, इनमें से कोई सा भी प्लेयर खेलेगा तो उसके stats आप वीडियो को पोस्ट करके देख सकते हो, सभी के stats हमने बाकायदा लिख रखे हैं, ठीक है। बात करते हैं दूसरी टीम इंडिया ए वुमेन्स की, ठीक है, जिसके दो मैच हुए, दोनों के दोनों मैच इनकी टीम हारी है। लास्ट मैच जो खेला गया उसी के हिसाब से हमने बैटिंग ऑर्डर सेट कर रखा है। लास्ट मैच में ओपनिंग आई थी श्वेता शेरावत और प्रिया पूनिया। पहले बात करते हैं श्वेता शेरावत की, जिसने दो मैच में मात्र तेईस रन बनाए, कुछ खास बैटिंग नहीं करी, ओवरऑल record भी बढ़िया नहीं है। टी ट्वेंटी के इकतीस मैच में पाँच सौ आठ रन है, सोलह की एवरेज से। इसके बाद है प्रिया पूनिया, जिसने दो मैच में इस टूर्नामेंट के एक सौ पाँच रन बनाए, इंपॉर्टेंट है और अच्छी बल्लेबाजी कर रही है। और ओडीआई का record हमने लिख रखा था, हमने भी इसका वीडियो में साफ बोला था पहले वीडियो में कि यह प्लेयर इंपॉर्टेंट है। ओडीआई के तेरह मैच में इसने चार सौ इकतालीस रन बनाए तैंतीस की एवरेज से, और दोनों मैचों में इसने इस टूर्नामेंट में परफॉर्मेंस करी है। उसके बाद है राघवी आनंद सिंह बिष्ट, जो पहले मैच में तो खूब लेट बैटिंग आई थी, लेकिन लास्ट मैच में नंबर तीन पर बैटिंग आई। इस टूर्नामेंट के दो मैच में सत्रह रन बनाए, एक ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए जीरो विकेट लिए, तो कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं करी है। ओवरऑल record भी कुछ खास नहीं है, नौ मैच में चौरासी रन, तेईस ओवर की गेंदबाजी, चार विकेट। उसके बाद है संजीवन सजना, जिसने दो मैच में दस रन बनाए, एक ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए जीरो विकेट लिए। उसके बाद है तनुजा कंवर, यह आपके लिए इस मैच में इंपॉर्टेंट है, क्योंकि नंबर पाँच पर बल्लेबाजी कर रही है और साथ ही आपको चार ओवर की कंपलसरी गेंदबाजी दे रही है, इसलिए इंपॉर्टेंट है। और साथ ही आप ग्रैंड लीग में इसको वाइस कैप्टनसी दे सकते हो, ठीक है? क्योंकि एक ना एक मैच में प्लेयर परफॉर्मेंस करता ही करता है, चाहे कितना भी बेकार प्लेयर क्यों ना हो। तो यह इस मैच में परफॉर्मेंस कर सकती है, बॉलिंग कंफर्म डाल रही है, इसलिए आप इसको वाइस कैप्टन दे सकते हो। ओवरऑल रिकॉर्ड सात मैच में चार रन, पच्चीस ओवर की गेंदबाजी, चार विकेट, ठीक है? उसके बाद एक किरण किरण प्रभु नेवग्रे जिसने दो मैच में 24 रन बनाए, कुछ खास बैटिंग नहीं कर रही है। ओवरऑल रिकॉर्ड भी देखे तो 21 मैच में 310 रन है। इसके बाद है उमा छत्री, दो मैच में 18 रन। ओवरऑल रिकॉर्ड देखे तो 20 मैच में 405 रन है, 20 की एवरेज से। इसके बाद है साइली सतगरे, जिसने दो मैच में 18 रन बनाए, आठ ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए दो विकेट लिए। कंपलसरी स्टार्टिंग ओवर्स में दो ओवर की गेंदबाजी दे रही है, ट्राई कर सकते हो, क्योंकि पहले मैच में दो विकेट लिए तो उसके बाद विकेट लेस गई, ठीक है। तो फर्स्ट बॉलिंग में तो आप इसको कंफर्म टीम में रख लेना। उसके बाद है मनी मीनू, जिसने दो मैच में सत्रह रन बनाए, सात ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए एक विकेट लिया है। ओवरऑल रिकॉर्ड सात मैच में इकतालीस रन, बीस ओवर की गेंदबाजी, आठ विकेट। इसके बाद शेख इसाक, जिसने दो मैच में सात ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए तीन विकेट लिए, बॉलिंग कंफर्म करा रही है और विकेट टेकर गेंदबाज है, इसलिए इंपॉर्टेंट है। और फर्स्ट गेंदबाजी में आपके लिए वाइस कैप्टनसी की चॉइस है। ओवरऑल रिकॉर्ड देखोगे तो बत्तीस टी ट्वेंटी के मैच में 110 रन, 110 ओवर है, ठीक है, 110 ओवर लिखा हुआ है, सैंतालीस विकेट लिए, ठीक है। इंपॉर्टेंट है क्योंकि बॉलिंग कंफर्म कराती है वो भी डेथ ओवर्स में। इसके बाद है मेघना सिंह, दो मैच में तीन रन, सात ओवर की गेंदबाजी, एक विकेट लिया है, बॉलिंग कंफर्म कराती है, स्टार्टिंग और डेथ ओवर्स में गेंदबाजी दे रही है, इसलिए इंपॉर्टेंट साबित होगी, ठीक है। यहाँ से जो इंपॉर्टेंट है वो शेख इसाक तो आपके लिए कंपलसरी है, और मेघना सिंह और मानी मीनू में से किसी एक प्लेयर को आपको लेना है। साइली सतरगरे इस मैच में इंपॉर्टेंट है क्योंकि लास्ट मैच में विकेटलेस गई है, और तनुजा कन्वर भी आपके लिए ठीक ठाक प्लेयर है। इसके अलावा ऊपर से प्रिया पूनिया और बस ये चार पांच प्लेयर ही इस टीम से आपको लेना है, ठीक है। बेंच पर से देखें तो बेंच पर से कोई सा भी प्लेयर खेलेगा तो उसके stats आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगे, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, ठीक है। बात करते हैं दूसरी टीम की, अपना ही डेमो टीम की, ठीक है। आ, क्या नाम है, विकेट कीपिंग सेक्शन से लिया है एन फालतुम को, और बैटिंग सेक्शन से लिया है प्रिया पूनिया को, ठीक है। इसके अलावा थाइला विल्सन को लिया है, कैटिन मेक को लिया है। ऑलराउंडर सेक्शन की बात करें तो थाइला मेगरेथ, सी कोटी। बॉलिंग सेक्शन के Sheikh Ishaq, T Kanwar, G Parson, Sophia Day, N Hancock, ठीक है। कैप्टन की बात करें तो थाइला मेगरेथ, वाइस कैप्टन सी क्रांट को लिया है। तो फिलहाल के लिए डेमो टीम आप सेव कर लो, डेमो टीम है, फाइनल टीम आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। तो वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना ताकि आपको इस टूर्नामेंट से रिलेटेड सारे वीडियो मिल जाएंगे। और इसके अलावा हम टी टेन की और भी सीरीज कवर कर रहे हैं, तो आपको हमारे चैनल पर टी टेन की सीरीज भी कवर हो जाएगी। तो वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। धन्यवाद।